हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying की आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि जो लोग भी दुनिया के दूसरे देशों में Travel करके जाना चाहते हैं, तो आज यहाँ पर इटली, ग्रीस और इसके अलावा ताइवान से आप सभी लोगों के लिए क्या क्या ज़रूरी खबरें सामने आ रही है, इन सारी खबरों की जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यहाँ पर इटली की तरफ से आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चले कि इटली और ग्रीस ने यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के रिस्ट्रिक्शन को जो लागू किया हुआ था, उस रिस्ट्रिक्शन को पूरे तरीके से ख़त्म कर दिया है। तो जो लोग भी ग्रीस में इस समय Travel करके जाने वाले हैं, तो उन सभी लोगों को ना तो अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर Travel करना होगा और ना ही इन सभी लोगों को ग्रीस में जाने के बाद क्वारंटीन में रहना पड़ेगा। लेकिन ग्रीस की गवर्नमेंट ने अभी भी मास्क के नियम को लागू किया हुआ है, यानी कि ग्रीस में जाने के बाद अभी भी आप सभी लोगों को वहां पर मास्क लगाकर रखना कंपलसरी होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर इटली की तरफ से भी ये जानकारी शेयर की गई है कि पहले इटली में जाने के लिए आप सभी लोगों को एक फॉर्म फिलअप करना पड़ता था, लेकिन अब यहाँ पर उस फॉर्म को यहाँ पर इटली की गवर्नमेंट ने हटा दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब आप बिना फॉर्म फिलअप किए आसानी से इटली में Travel कर सकते हैं और इटली में जाने से पहले और ना ही इटली में जाने के बाद आप लोगों को किसी तरीके के कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा और ना ही आप सभी लोगों को वहाँ पर क्वारंटीन में रहना होगा। तो दोस्तों, ये एक बहुत अच्छी खबर है उन सभी लोगों के लिए जो लोग इस समय इटली और ग्रीस में Travel करके जाना चाहते थे। तो अब ऐसे सभी लोग बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के आसानी से इन दोनों देशों में Travel कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, एक और बड़ी खबर की जानकारी यहाँ पर ताइवान की तरफ से आ रही है। तो आपको बताते चले कि ताइवान ने आज यहाँ पर ये घोषणा की है कि जो भी ताइवान में Travel करके आएंगे तो पहले उन सभी लोगों को यहाँ पर आने के बाद 10 दिन क्वारंटीन में रहना पड़ता था, लेकिन आज से इस क्वारंटीन को कम करके 7 दिन कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और इसके अलावा आप लोगों का 7वें दिन फिर दोबारा से कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। यदि उस कोरोना वायरस का रिपोर्ट नेगेटिव आएगा तो फिर आप सभी लोगों का क्वारंटीन खत्म कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये दो तीन जरूरी खबरें सामने आ रही थी आप सभी लोगों के लिए, जिसकी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी है। वीडियो यदि आप लोगों को काम की लगी हो, अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो करके रखें।